एक नए CSC center के लिए कैसे हमें अप्लाई करना है। CSC ID का registration का जो प्रोसेस है वो पहले से बिल्कुल ही चेंज हो चुका है। यहाँ पर हम पूरा लेटेस्ट प्रोसेस देखने वाले हैं, कैसे अब आपको CSC center के लिए अप्लाई करना है। CSC ID के बारे में अगर आप नहीं जानते हो तो ये एक ऐसा पोर्टल होता है जहां पर बहुत सारी गवर्नमेंट सर्विसेज, बहुत सारी प्राइवेट सेक्टर की जो सर्विसेज हैं वो आपको मिल जाती हैं, जो कि आप लोगों में डिलीवर कर पाते हो और उसके बदले में आप सभी को अच्छी खासी कमाई होती है। तो सेंटर के लिए अप्लाई करने के लिए सबसे पहले तो आप सभी को मैंने video के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है जिस पे आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने जो CSC का ऑफिशियल पोर्टल है आप उसी पे आ जाओगे। और यहां पर आप देखोगे कि इस पोर्टल के जरिए ही अब आप एक नई CSC ID के लिए अप्लाई कर सकते हो। गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट सेक्टर की जितनी भी सर्विसेज हैं उनको आप इस पोर्टल पर रजिस्टर करके एक्सेस कर सकते हो। तो यहां पर CSC ID password के लिए गेट स्टार्टेड की टैब पे हमें क्लिक करना है। तो अब आप सभी के सामने एक प्रोसेस फ्लो आ जाता है जहां पर आपको बताया जाता है कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट की जरूरत होगी एक नई CSC ID के लिए। तो यहां पर आप देखोगे कि सबसे पहले तो आप सभी का ईपिक कार्ड यानी कि वोटर आईडी कार्ड, इसी के साथ में पैन कार्ड, आधार कार्ड, एक आपका फोटोग्राफ और इंडियन पासपोर्ट या फिर आप सभी का पुलिस वेरिफिकेशन रिपोर्ट, इन दोनों में से एक चीज आपको देनी होगी। इसी के साथ में हाईएस्ट जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है उसका कोई डॉक्यूमेंट, टीसी सर्टिफिकेट और बैंक बीसी सर्टिफिकेट, ये आपको डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी एक नई CSC ID के लिए। तो यहाँ पर ये जितने भी डॉक्यूमेंट आपसे मांगे गए हैं मोस्टली आप सभी की आईडी प्रूफ हैं। इसी के साथ में जो अदर डॉक्यूमेंट आपको तैयार करने की जरूरत है वो है TC certificate, bank BC certificate, ये आपके पास में नहीं होगा। सबसे पहले तो आप सभी को CSC ID अगर लेना है तो ये सर्टिफिकेट जरूरी होंगे, जिसके लिए यहाँ पर आपको एक लिंक दिया गया है जो है टेली सेंटर एंटरप्रेन्योर कोर्स का, जिस पे क्लिक करोगे तो रजिस्ट्रेशन पेज आएगा जहां पर आप सभी को अपनी इंफॉर्मेशन फिल करना है। उसके बाद में करीब फोर्टीन हंड्रेड रुपीज का फीस आप पेमेंट करोगे और वहां पर रजिस्ट्रेशन होने के बाद में आपको एक टीसी सर्टिफिकेट नंबर मिल जाता है। आपको फिजिकल एक सर्टिफिकेट भी मिलता है जो कि आप सेंटर पर लगा सकते हो। इसी के साथ में जो बैंक बीसी सर्टिफिकेट नंबर आपसे मांगा जाता है, ये जो सर्टिफिकेट है इसके लिए मैंने आप सभी को video के डिस्क्रिप्शन में Indian Institute of Banking Finance की जो वेबसाइट है वो मैंने उसका लिंक दे रखा है, जिसपे आप क्लिक करोगे तो आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का पेज आएगा जहां पर आप रजिस्टर करोगे। इसके बाद में आपका एक टेस्ट होगा, उसके बाद में यहां पर भी आपको ये जो सर्टिफिकेट है दिया जाएगा। तो यहां पर ये दोनों सर्टिफिकेट हमें जरूरी होंगे रजिस्ट्रेशन करने के लिए। अब यहां पर टर्म एंड कंडीशंस के सेक्शन में आना है, यहां पर एक्सेप्ट करने के लिए इस ऑप्शन पे क्लिक करना है, गेट स्टार्टेड की टैब पे हमें क्लिक कर देना है। तो अब आप देखोगे कि जैसे मैंने बताया था ये दोनों सर्टिफिकेट नंबर आपको जरूरत पड़ेगी। यहाँ पर आपको टीसी सर्टिफिकेट नंबर अपना फिल करना है। इसी के साथ में बीसीबीएफ के सेक्शन में आप सभी को इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ फाइनेंस की तरफ से जो सर्टिफिकेट नंबर दिया गया है वो यहाँ पर फिल करना है। अब यहाँ पर ये जो सर्टिफिकेट है कोई सारी मोबाइल एप्लीकेशन जो होती है पे नियर बाय, इसी के साथ में स्पाइस मनी जैसी एप्लीकेशन के अंदर भी मिल जाता है तो उन एप्लीकेशन के अंदर अगर आपने साइन अप कर रखा तो वही सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर आप डाल सकते हो। इसके बाद में वैलिडेट की टैब पे क्लिक करोगे तो आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो देखोगे कि इन सर्टिफिकेट के बिहाफ पर फेच होकर के आ चुकी है, जिसमें कि आपका नेम हो गया, मेल फीमेल जो भी जेंडर है वो यहाँ पर आपका दिखाया जाता है। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर आपको फिल करना है, सेंड ओटीपी की टैब पे आपको क्लिक करना है। आपके फोन पर वेरिफिकेशन के लिए एक वन टाइम पासवर्ड रिसीव होगा, वो ओटीपी यहाँ पर फिल करना है। वैलिडेट की टैब पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद में नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर एडिशनल पर्सनल डिटेल्स के सेक्शन में आप सभी को अपना जो 12 डिजिट का आधार नंबर है वो यहाँ पर फिल करना है। देन यहाँ पर वैलिडेट की टैब पे क्लिक करोगे तो आपका जो आधार है वो भी यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है। अब यहाँ पर आपको अपने फादर का जो नेम है वो फिल करना है, मदर का जो नेम है इस बॉक्स में आपको फिल करना है, मैरिटल जो भी स्टेटस है, आप मैरिड हो सिंगल हो, चूज करना है। इसके बाद में कैटेगरी के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं जिसमें कि जनरल और रिजर्वेड। इसके बाद में आपको डिसेबिलिटी कैटेगरी के सेक्शन में आना है। कई सारे ऑप्शन यहाँ पर दिखाए गए हैं। अगर कोई भी विकलांग व्यक्ति है तो उसको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, अदर लोगों को ऐसे ही इसको छोड़ देना है। अपनी स्टेट चूज करना है, डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर आप सेलेक्ट करोगे। इसके बाद में स्टेट असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी के सेक्शन में आना है। अब यहाँ पर आप सभी का जो भी विधानसभा क्षेत्र है उसको चूज करना है। इसके बाद में आप सभी को एड्रेस को फिल करने का यहाँ पर ऑप्शन मिलता है जिसमें कि तीन लाइनें अलग अलग दी गई हैं। कुछ इस तरीके से address line first, address line second में अपना जो कंप्लीट एड्रेस है दर्ज करना है। इसके बाद में कियोस्क डिटेल्स के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आप सभी को अपना जो CSC center है किस नाम से आप ओपन करने वाले हो आपको यहाँ पर नेम को फिल करना है। इसके बाद में कियोस्क ओनरशिप के सेक्शन में आना है। यहाँ पर आपकी जो शॉप है वो रेंटेड है या फिर खुद की है, तो यहाँ पर ये दो ऑप्शन दिए गए, इनमें सेलेक्ट करना है। लोकेशन टाइप के सेक्शन में आकर के शहरी क्षेत्र या फिर ग्रामीण क्षेत्र से हो चूज करना है। अपनी स्टेट चूज करना है, डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर आप सेलेक्ट करोगे। इसके बाद में स्टेट असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी के सेक्शन में आना है। अब यहाँ पर आप सभी का जो भी विधानसभा क्षेत्र है उसको चूज करना है। इसके बाद में कियोस्क एड्रेस के सेक्शन में आना है। यहाँ पर अब आपको अपना जो बिजनेस का एड्रेस है, जो आपने शॉप का एड्रेस ऊपर फिल किया है, उसका जो एड्रेस है जहां पर आप CSC center ओपन करने वाले हो यहां पर फिल करना है। इसके बाद में अपने एरिया का जो पिन कोड है आपको यहां पर इंटर कर देना है और यहां पर आधार से ऑथेंटिकेशन करने के लिए आपको परमिशन अलाउ करना है। इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे, नेक्स्ट की टैब पे आप क्लिक करोगे। देन आप सभी के सामने सेकंड जो पेज आता है जहां पर आप सभी को टीसी सर्टिफिकेट को बनाते समय जो भी आपने मेल आईडी दिया था वही आपको सेम यहाँ पर एंटर करना है। सेंड ओटीपी की टैब पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपकी जो ईमेल आईडी है जो आपने फिल किया उस पर एक ईमेल आएगा जिसका जो कोड है यहाँ पर आपको एंटर करना है। वैलिडेट की टैब पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर अपना जो पैन नंबर है वो हमें फिल करना है। वैलिडेट की टैब पे आपको क्लिक करना है तो यहाँ पर आपके पैन पर जो भी नेम होगा वो यहाँ पर दिखाया जाएगा। तो यहाँ पर मेरा जो पैन है वो पूरी तरीके से मेरे नेम से मैच कर रहा है। तो यहाँ पर टर्म एंड कंडीशंस को आपको एक्सेप्ट करना है और नेक्स्ट की टैब पे क्लिक करना है। अब इसके बाद में आप सभी के सामने बैंक डिटेल्स को फिल करने का पेज आ जाता है, जहां पर सबसे पहले तो आप सभी के बैंक का जो भी आईएफएसओ कोड है वो यहाँ पर एंटर करना है। वैलिडेट की टैब पे क्लिक करना है तो यहाँ पर आप सभी के बैंक का जो भी नेम होगा उसका कंप्लीट यहाँ पर एड्रेस आ जाता है।
अब इसके बाद में आप सभी को आपका जो अकाउंट है वो करंट है या सेविंग है, जिस भी टाइप का अकाउंट है यहाँ पर चूज करना है। अकाउंट नंबर यहाँ पर फिल करना है, वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर नॉमिनी जिसको भी आप रखना चाहते हो उसका जो नेम है वो आपको फिल करना है और यहाँ पर जो भी नॉमिनी से रिलेशन है सेलेक्ट करना है। इसके बाद में आपको नेक्स्ट की टैब पे क्लिक करना है। अब अगला जो पेज आता है जहां पर आप देखोगे कुछ डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड करने के लिए बोले जा रहे हैं, कुछ क्या जितने भी डॉक्यूमेंट हैं वो सारे यहाँ पर आपको अपलोड करना है। सबसे पहले तो आप सभी को अपना जो ईपिक नंबर है वो यहाँ पर फिल करना है। अब ईपिक नंबर को देख करके कंफ्यूज मत होना, ये वोटर आईडी कार्ड नंबर यहाँ पर आपसे मांगा जा रहा है। फिल करने के बाद में आप सभी को अपना जो आधार है वो यहाँ पर अपलोड करना है, कुछ इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद में एप्लीकेंट का जो पैन है, पैन के सेक्शन में आकर के कुछ इस तरीके से सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर इस तरीके से सारे डॉक्यूमेंट आपको वन बाय वन अपलोड कर लेना है। प्रीव्यू के सेक्शन में आप सभी के जो जो डॉक्यूमेंट है अपलोड होते जा रहे हैं वो यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर किसी भी डॉक्यूमेंट को अगर आपको देखना है कि हाँ सही सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ तो प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करके आप उसका जो व्यू है देख सकते हो। कुछ भी गलत अगर सेलेक्ट हो गया डॉक्यूमेंट तो क्रॉस के ऑप्शन पे क्लिक करके आप डॉक्यूमेंट को दोबारा सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर सारी चीजें सही हो रही हैं तो डिक्लेरेशन के सेक्शन में आना है, इस ऑप्शन पे टिक कर देना है। तो यहाँ पर नेक्स्ट की टैब पे जैसे मैंने क्लिक किया है तो आप यहाँ पर देखोगे कि हमारा एक वीएलई रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर हमारे सामने रेफरेंस आईडी जनरेट होकर के आ जाती है। अब यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन का रेफरेंस नंबर मिला है, इस रेफरेंस नंबर को यूज करके कभी भी आप अपना जो स्टेटस है वो चेक कर सकते हो। लेकिन अभी आप देखोगे कि सीएससी का जो फॉर्म है इसमें बताया जा रहा है कि आपकी जो एप्लीकेशन है, इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पर सबमिट हुई है, लेकिन अभी भी इस CSC ID का जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसमें कुछ हमें करने की ज़रूरत होगी, जिसके लिए जैसे कि आप देखोगे कि हमने अप्लाई की टैब पे क्लिक किया है और यहाँ पर स्टेटस का एक ऑप्शन दिया गया जिस पे अगर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखोगे कि चेक स्टेटस का ऑप्शन दिया गया जिस पे क्लिक किया मैंने। रेफरेंस नंबर का जो ऑप्शन है इसके अंदर हमने जो रेफरेंस आईडी रजिस्ट्रेशन के टाइम मिली है फिल किया है। ईमेल आईडी को यहाँ पर हमें फिल करना है, कैप्चा कोड इंटर करना है, सबमिट की टैब पे हमें क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि बताया जा रहा है कि अभी हमारा जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट नहीं हुआ है। हमें अपनी जो ईमेल आईडी है उस पर चेक करना है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि कुछ स्टेटस हैं जो पेंडिंग है। तो यहाँ पर पेंडिंग क्या है, तो अभी सीएससी का जो रजिस्ट्रेशन है वो करने के लिए यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे होगे कि डाउनलोड सीएससी ऐप का जो ऑप्शन है वो यहाँ पर दिया गया है। प्ले स्टोर पे आना है, यहाँ पर आपको सीएससी ऐप सर्च करना है और ये जो ऐप है इसका जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, जहां से आप डाउनलोड कर सकते हो। जैसे आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो हम साइन अप की टैब पे क्लिक करेंगे तो जैसे कि आप देखोगे कि हमसे यहाँ पर बताया जा रहा है कि इस एप्लीकेशन के अंदर आप सभी को अपनी जो CSC ID है वो एक्टिवेट करना होगा, जिसमें कि आप सभी को सबसे पहले तो ये इंश्योर करना है कि इस एप्लीकेशन के अंदर जब भी आप अपना जो CSC है वो एक्टिवेट कर रहे हो उसका जो प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा वो आप उसी लोकेशन में हो जहां पर आप CSC center को ओपन करने वाले हो। तो यहां पर जियो टैगिंग की जाएगी, इसका लोकेशन आप सभी का ट्रैक किया जाएगा। तो यहां पर आपको बताया गया है कि एप्लीकेशन का जो रेफरेंस नंबर है वो आपके ईमेल पर सेंड किया गया है। इस एप्लीकेशन को यूज करने के लिए प्रोसीड की टैब पे क्लिक करोगे तो अब आप देखोगे कि हमारे सामने कंप्लीट your registration का पेज आ चुका है, जहां पर आप सभी से एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर फिल करने के लिए बोला जा रहा है। ये जो रेफरेंस नंबर है जब आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा वही यहाँ पर आपको इंटर करना है। सिक्योर कोड के सेक्शन में आना है। ये जो कोड है इसके अंदर आप सभी को अपने एरिया का जो पिन कोड है वो आपको यहाँ पर इंटर करना है। अपना जो मोबाइल नंबर है यहाँ पर आप इंटर करोगे। प्रोसीड टू कैप्चर वीडियो के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो अब आप देखोगे कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि इस प्रोसेस में आप सभी को 10 सेकेंड का एक वीडियो बनाना है, जिसमें कि आप सभी को बैकग्राउंड में यहाँ पर जो सीएससी का बैनर है वो लगाना है। इसी के साथ में आपको अपना जो एप्लीकेशन नंबर है, इसी के साथ में पैन नंबर है, वो पैन नंबर एक ए फोर साइज का जो पेपर है उस पर लिखना है और वो सीट आपको अपने हाथ में पकड़ के रखना है और वीडियो जब आप बनाओगे उस समय अपना नाम आपको बोलना है। इसी के साथ में डीओबी आप सभी को स्पीक करना है। तो यहाँ पर क्लिक here की टैब पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर कुछ परमिशन अलाउ करने के लिए बोली जाएंगे, अलाउ कर देना है। इसके बाद में आप सभी के सामने जो वीडियो केवाईसी का जो पेज है वो आ जाता है, जहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हो बैकग्राउंड में बैनर होना चाहिए और यहाँ पर रेफरेंस नंबर कुछ इस तरीके से पेपर पर आपको पकड़ना है। ध्यान रखना है थोड़ा सा दूरी से फ़ोन को पकड़ना है, जिससे कि आपका जो रेफरेंस नंबर है वो अच्छे तरीके से दिखे और आपका जो बैनर है उस पर भी आप सभी की जो इन्फॉर्मेशन दर्ज है वो दिख पाए। और यहाँ पर आपको अपना नेम बोलना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ बोलना है और इतने में आपका 10 सेकंड कंप्लीट हो जाएगा। और अगर गलती हो गई है आपसे वीडियो बनाते वक्त, कोई इन्फॉर्मेशन छूट गई है, नहीं बोल पाए हो, तो रीटेक का यहाँ पर ऑप्शन दिया जाता है, जिस पर क्लिक करके दोबारा से आप रीटेक कर सकते हो। बाकी यहाँ पर प्रोसीड टू प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका जो वीडियो है यहाँ पर अटैच हो चुका है। अब यहाँ पर इस आइकन पे आपको टिक करना है, then proceed की ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो आपकी जो केवाईसी है वो कंप्लीट हो जाएगी और आपकी जो सीएससी है वो पूरी तरीके से एक्टिवेट हो जाएगी। अब जैसे कि आप देखोगे कि हमने प्रोसीड की टैब पे क्लिक किया है तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि आपकी जो यूज़र इंफॉर्मेशन है वो अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पर ये जो इंफॉर्मेशन है पोर्टल से ऐप में फेच होने में थोड़ा सा वक्त लगता है। तो इस तरीके का अगर आपको एरर देखने को मिलता है तो एक दो दिन का गैप करने के बाद में दोबारा से आप ट्राई करना, तो यहाँ पर आपकी जो इंफॉर्मेशन है वो ऐप के अंदर फेच हो जाएगी, जिसके बाद में आपकी जो केवाईसी है वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगी।
तो इस तरीके से आप सभी लोग CSC center के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। अब CSC center के लिए अप्लाई करने के बाद में ये जो सर्विसेज हैं कैसे आपको एक्सेस करना है, फर्स्ट टाइम पोर्टल को कैसे लॉगिन करना है, कैसे वॉलेट के अंदर पैसे लोड करना है, अन्य जो सर्विसेज पोर्टल पर दी गई उनको कैसे आप एक्सेस करोगे, इसके बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और कमेंट में मुझे बताना, तो मैं जल्द ही इसका एक वीडियो बना दूंगा जिससे कि आप सीएससी की जो सर्विसेज हैं उनको कैसे एक्सेस करोगे उसके बारे में प्रॉपर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो हम मिलते हैं अपने एक नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।